Hello and welcome to Padhlo India, unique e learning platform. मेरा नाम है अमित और हम यहाँ से आज से शुरू करेंगे political science class 12 cbse के, अ, वीडियो लेक्चर्स। इस लेक्चर में हमारे लिए क्या-क्या है, फर्स्ट चैप्टर है आज जो हम शुरू कर रहे हैं, जिसका नाम है द Cold War Era. इसमें हम पढ़ेंगे Cold War के बारे में, जानेंगे उस पीरियड में क्या-क्या हुआ था, हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमें जाननी चाहिए। द Cold War टाइमलाइन, देखिए हम आगे बढ़ें और इसके बारे में पढ़ें। Before that let's have a look at the timeline. ये टाइमलाइन अगर हमें याद रहेगा तो एग्जाम में हमें इससे फायदा मिलेगा। एक दो एक्स्ट्रा, अ, पॉइंट्स जब हमें, अ, कहीं पर हम भूल जाते हैं तो वो पॉइंट्स हमें लिखने में काम आएंगे इन इस टाइमलाइन से। तो एक बार देख लेते हैं। इस टाइमलाइन को आप पॉज करके, अ, याद कर सकते हैं या फिर आपकी बुक्स में भी है और जो नोट्स आपको मिलेंगे उसमें भी ये टाइमलाइन दिया रहेगा। तो मेक श्योर कि आप इस टाइमलाइन का पूरा पूरा इस्तेमाल करें जब आप अपने आंसर्स लिखें एग्जाम में। ये 1947 से शुरू होता है और ये जाता है 1991, यानी कि disintegration of the Soviet Union, जब यूएसएसआर टूट जाता है, उसका विघटन हो जाता है, तो वहां तक का ये पूरा का पूरा टाइमलाइन है and you should very carefully go through it. So let's start the chapter. देखिए ये जो चैप्टर है इसको स्टार्ट करने हैं का जो टॉपिक है वो है Cuban missile crisis. Now before we get to know what is Cuban missile crisis, first we need to understand कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर था वो जब खत्म हुआ तो दुनिया में दो सुपर पावर से मर्ज करते हैं, United States of America and Union of Soviet Socialist Republic, जिसको, अ, जो 1991 में जो टूट गया डिसइंटीग्रेट होने के बाद, जिसका जो मेजर, अ, पार्टनर था रशिया, जिसको आज हम रशिया के नाम से जानते हैं। तो मेजरली, अ, यूएसएसआर जो था उसमें रशिया की ही चलती थी क्योंकि वो सबसे बड़ा प्लेयर था, मेजर प्लेयर वही था, बाकी बहुत छोटे-छोटे कंट्रीज थी। तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, जो क्राइसिस है ये बहुत बाद में आती है। पहले सिचुएशन ये थी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है, दो सुपर पावर्स दुनिया में मर्ज करती हैं और दो ब्लॉक्स बनने लगते हैं। ब्लॉक्स बनने का मतलब क्या था? Either you are with the United States of America और you are with the Union of Soviet Socialist Republic यानी यूएसएसआर। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में क्या होता है। Cuba was an ally of the Soviet Union and received both diplomatic and financial aid from it. तो क्यूबा जो था वो Soviet Union यूएसएसआर का एक अलाय था, उसका एक पार्टनर था, उसके ब्लॉक से जुड़ा हुआ था और उसको डिप्लोमेटिक सपोर्ट भी मिलता था, इकोनॉमिक एड भी मिलता था, मिलिट्री एड भी मिलता था, यानी हर तरीके से यूएसएसआर क्यूबा की मदद करता था।
Nikita Khrushchev, the leader of the Soviet Union, decided to convert Cuba into a Russian base, and in 1962 he placed nuclear missiles in Cuba. तो उस समय के जो लीडर थे, आ, निकिता क्रुश्चेव जिनका नाम था, ही डिसाइडेड कि क्यूबा को हम अपना एक मिलिट्री बेस बना देंगे। देखिए हर कंट्री जो होती है, जो बड़ी सुपर पावर, हालाँकि सुपर पावर तो हम नहीं कह सकते, सुपर पावर आज के वर्ल्ड में सिर्फ एक ही है, आ, जो कि अमेरिका है, बट जो बहुत पावरफुल कंट्रीज होती हैं वो चाहती हैं कि उनके मिलिट्री बेसेस हों अलग-अलग कंट्रीज में, ताकि अगर वहाँ पर कोई लड़ाई हो तो वो ईजिली मोबिलाइज कर सकें अपनी मिलिट्री को। उसी तरह से जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Soviet Union की, जो कि एक सुपर पावर उस जमाने को हुआ करता था, उसने डिसाइड किया कि उसका मिलिट्री बेस क्यूबा में होगा और इसीलिए उसने वहाँ पर, आ, न्यूक्लियर मिसाइल्स को प्लेस कर दिया था 1962 में। 3 weeks after the Soviet Union had placed the nuclear weapons in Cuba, the Americans became aware of it. Now, हुआ यूँ कि जब इन्होंने न्यूक्लियर मिसाइल्स क्यूबा में प्लेस कर दी, उसके 3 हफ्तों के बाद यूएस को पता चलता है, US gets to know about it 3 weeks, जब वो बात हो चुकी थी उसके 3 हफ्तों के बाद पता चलती है। और फिर क्या होता है, जो यूएस प्रेसिडेंट थे उस समय के, John F Kennedy, and his advisors were reluctant to do anything that might lead to a full-scale nuclear war between the two countries, but they were determined to get Khrushchev to remove the missiles and nuclear weapons from Cuba. तो जो जॉन एफ केनेडी थे वो ये जानते थे कि अगर हमने बहुत एग्रेसिवली परस्यू किया, this might, uh, turn into a nuclear war between United States of America and Union of Soviet Socialist Republic. यानी अगर यूएस और यूएस ने बहुत एग्रेसिवली इस पॉलिसी को परस्यू करना शुरू किया तो दोनों के बीच में न्यूक्लियर वॉर हो सकता है। इसलिए उन्होंने कोशिश ये की कि इसको, आ, थोड़ा डिप्लोमेटिक चैनल से थोड़ा प्रेशर बिल्डअप करके किसी तरह से क्यूबा के अंदर से न्यूक्लियर मिसाइल्स को हटवा दी जाए। Kennedy ordered American warships to intercept any Soviet ships heading to Cuba as a way of warning the USSR of his seriousness. तो देखिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने ना अटैक करने की धमकी दी, ना उन्होंने ये सीधे-सीधे कहा कि तुम अपने मिसाइल्स हटाओ। What did, uh, the Americans do? उन्होंने, केनेडी ने ऑर्डर दिया कि जो अमेरिकन वॉरशिप्स हैं, तो जो भी Soviet Union के शिप्स आएँगी क्यूबा की तरफ, उनको रोके, इंटरसेप्ट करें, ताकि उनको ये पता चले दैट वी नो कि तुमने न्यूक्लियर मिसाइल्स प्लेस कर दी है क्यूबा में, we are very serious about it and आपको वो जो न्यूक्लियर मिसाइल्स है वहाँ से हटानी पड़ेंगी। A clash seemed imminent in what came to be known as the Cuban Missile Crisis.
तो इसी को, इसी इवेंट को, इसी एपिसोड को हम क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के नाम से जानते हैं। The prospects of this clash made the whole world nervous for it would have been no ordinary war. देखिए दुनिया जो उसने दो वर्ल्ड वॉर्स देख लिए थे, वर्ल्ड वॉर वन जो कि दुनिया का की सबसे बड़ी लड़ाई थी, जब वर्ल्ड वॉर टू हुआ वो दुनिया की सबसे बड़ी लड़ाई बन चुकी थी और बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ था, लॉस ऑफ लाइफ हुआ था, प्रॉपर्टी हुआ था, इकोनॉमीज जो है उनका डिस्ट्रक्शन हुआ था। तो United States ऑफ अमेरिका और यूएसएसआर के बीच अगर न्यूक्लियर वॉर हो जाता तो ये first world war, second world war combined से भी बड़ी लड़ाई हो जाती और शायद दुनिया के पास रिकवरी का मौका इसके बाद नहीं होता। इसीलिए पूरी दुनिया इस बात को लेकर बहुत ज्यादा नर्वस हो गई थी। The Cuban Missile Crisis was a high point of what came to be known as the Cold War. बार-बार हम इस टर्म का इस्तेमाल करेंगे, Cold War. The Cold War referred to the competition, the tensions and a series of confrontations between the United States and Soviet Union backed by their respective allies. यानी कि Cold War एक्चुअल वॉर नहीं था। यहां पर क्या हो रहा था, कॉन्फ्रंटेशंस हो रहे थे, साथ ही साथ टेंशंस थी उन कॉन्फ्रंटेशंस को लेके, और इमेंस कंपटीशन था किस चीज को लेके, आर्म्स को लेके, इकोनॉमिक एड को लेके, डिप्लोमेटिक रिलेशंस को स्टैब्लिश करने में कि किसी जो भी बड़े-बड़े पावर्स थे, यानी United States था, यूएसएसआर था, वो चाहते थे ज्यादा से ज्यादा कंट्री जो है वो उनके ब्लॉक को ज्वाइन कर लें, जो हम आगे अभी, आ, स्लाइड्स में पढ़ेंगे भी जिनके बारे में। तो ये सारी चीजें जो थी वो मिलकर Cold War, जिसको हम कहते हैं शॉर्ट में Cold War. Then what is the Cold War, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। The end of Second World War was also the beginning of Cold War, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है और Cold War की शुरुआत हो जाती है। While the Cold War was an outcome of the emergence of the United States and the USSR as two superpowers rival to each other, it was also rooted in the understanding that the destruction caused by the use of atom bombs is too costly for any country to bear. तो देखिए Cold War हमें पता है वर्ल्ड वॉर जो हुई थी उसमें बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन हो चुका था, इसीलिए जो Cold War का पीरियड था उसमें एक्चुअल लड़ाइयाँ तो बहुत कम हुई थी, बहुत छोटे लेवल पे, रीजनल लेवल्स पे लड़ाइयाँ होती थी, पूरे वर्ल्ड लेवल पे लड़ाई नहीं होने, मतलब कॉन्शियस एफर्ट होता था United States का और यूएसएसआर का भी कि कोई बड़ी लड़ाई में कन्वर्ट ना हो जाए। अगर कोई छोटा सा कॉन्फ्रंटेशन है, आ, दो रीजनल पावर्स जो है उनके बीच में लड़ाई हो रही है तो वो बड़ी लड़ाई में कन्वर्ट ना हो जाए, तो वो बहुत कॉन्शियसली इस बात को मॉनिटर करते थे, रेगुलेट करते थे। इसीलिए जो Cold War है इसको हम हिंदी में शीत युद्ध समझ सकते हैं, यानी जहां पर tension बिल्डअप किया जाता था दूसरे जो पावर है उसके एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस को कम करने के लिए और अपने एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए जो टैक्टिक्स इस्तेमाल की जाती थी, उस इन सारी चीजों को हम Cold War का नाम देते हैं। In the event of a nuclear war, both sides will be so badly harmed that it will be impossible to declare one side or the other as the winner. Now imagine कि अगर सच में इनके बीच में एक न्यूक्लियर वॉर हो जाता तो आप किसको डिक्लेयर करते विनर, क्योंकि दोनों साइड इतना डिस्ट्रक्शन झेल चुकी होती कि it would be impossible to call any side और to pick any side as the winner और the loser. Even if one of them tries to attack and disable the nuclear weapons of its rival, the other would still be left with enough nuclear weapons to inflict unacceptable destruction. तो मान लीजिए कि आप, आपका कोई अलाई है जिसने न्यूक्लियर अटैक कर दिया, आपने उस न्यूक्लियर अटैक को आ, रोकने के लिए मिसाइल्स चलाई या जो भी आपके पास टेक्नोलॉजी थी उससे आपने कोशिश की कि उस न्यूक्लियर अटैक को आप रोक दें, लेकिन अभी इस एक सुपर पावर के बहुत सारे अलाइज हैं और उन सबके पास अगर न्यूक्लियर वेपन्स हैं और वो सब अगर करने लगे तो शायद आप उनको रोक नहीं पाएँगे। और इसीलिए जो दोनों सुपर पावर थे वो लड़ते हुए भी इस बात को ध्यान में रख रहे थे कि ये लड़ाई न्यूक्लियर वॉर में तब्दील ना हो जाए। This is called the logic of deterrence, यानी कि आप डर कर कोई काम नहीं करते हैं। Both sides have the capacity to retaliate against an attack and to cause so much destruction that neither can afford to initiate war. तो दोनों साइड्स के पास इतनी कैपेबिलिटी थी और इतना आर्म्स था, इतना एम्यूनिशन था और अलाइज थे कि एक दूसरे को इमेंस नुकसान पहुँचा सकते थे, इतना लॉस कर सकते थे दूसरी साइड का। तो बेसिकली दोनों साइड इस बात को जानते थे और इसीलिए इस बात को लॉजिक ऑफ डेटरेंस कहते हैं। यानी इस, क्योंकि दोनों जानते हैं कि हम दोनों का बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है, इसीलिए कोई भी साइड एक दूसरे पर पूरी तरह से अटैक नहीं करता है। Thus, the Cold War, in spite of being an intense form of rivalry between great powers, remained a cold and not hot or shooting war. The deterrence relationship prevents war but not the rivalry between powers. तो इसने लड़ाई तो नहीं होने दी बट राइवलरी रही और दोनों राइवल कैंप्स जो थे, यानी जो United States का कैंप था और जो यूएसएसआर का कैंप था, उनके बीच में इमेंस राइवलरी रही और लगातार कोशिश करती रही एक दूसरे साइड को नीचा दिखाने की और आ, अपने आप को सुपीरियर दिखाने की, ज्यादा पावरफुल दिखाने की। The emergence of two power blocks, उसी के बारे में अब थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं। In a world sharply divided between the two alliance systems, a state was supposed to remain tied to its protective superpower to limit the influence of the other superpower and its allies. यानी कि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल This is United State and this is USSR. ये दो ब्लॉक्स हैं और बहुत सारी कंट्रीज हैं जिन्होंने इनके अलायंस को ज्वाइन कर रखा है। तो ये हमेशा इनसे जुड़े रहेंगे क्योंकि इनको प्रोटेक्शन अपने ब्लॉक के सुपर पावर से ही मिलती है। उसी की बात यहाँ पर हो रही है। The smaller states in the alliances use the link to the super powers for their own purposes. यानी कि जो छोटे देश थे जिन्होंने इन बड़े-बड़े सुपर पावर्स के अलायंस को ज्वाइन किया, उनका अपना इंटरेस्ट था उसमें। वो इंटरेस्ट क्या था वो देख लेते हैं। They got the promise of protection. पहला तो कि प्रॉमिस ऑफ प्रोटेक्शन कि तुम्हें कोई भी अटैक करेगा तो वी आर देयर, हम तुम्हें बचाएँगे, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। दूसरा वेपन्स, वेपन्स की सप्लाई। ये जो स्मॉल uh, स्टेट्स थे, जो, जो छोटे-छोटे देश थे, ये क्या थे, जो स्मॉलर कंट्रीज थी, जो अलायंस पार्टनर थी इधर यूनाइटेड स्टेट्स ब्लॉक की या यूनाइटेड uh, या Soviet Union के ब्लॉक की, इन दोनों ब्लॉक्स के जो स्मॉलर अलायंस पार्टनर्स थे उनको कहा गया कि आपको जितने भी हथियार की जरूरत हो हमें बता देना, हम आपको सप्लाई करेंगे। इकोनॉमिक एड, यानी कि उनको पैसों की जरूरत होती थी, डिस्ट्रक्शन हुआ था वर्ल्ड में इतना ज्यादा, तो लगभग हर कंट्री की इकोनॉमी बहुत ही आ, खराब स्थिति में थी। वर्ल्ड इकोनॉमी ही एक्चुअली कोलैप्स कर चुकी थी उस टाइम पे। तो उन्होंने कहा कि अगर तुम्हें पैसों की जरूरत पड़ेगी तो हमें बताना, हम तुम्हें पैसे देंगे। एंड ये किसके लिए? ये सब इसलिए ताकि वो जो ये छोटे कंट्रीज थी वो ये सब क्यों कर रही थी, ताकि अपने जो लोकल राइवल्स हैं, फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं कि इंडिया पाकिस्तान, हालाँकि इंडिया पाकिस्तान यहाँ पे फिट केस नहीं होते हैं, इन दैट केस हम किसी और कंट्री का एग्जाम्पल ले सकते हैं, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया का एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया ने अलग-अलग कैंप्स ज्वाइन किए क्योंकि उनको फायदा मिलता उससे, और अपना जो लोकल राइवलरी है वो उससे डील कर पाते अपने तरीके से। तो क्योंकि इन छोटी कंट्रीज का अपना इंटरेस्ट था इन सुपर पावर्स के ब्लॉक्स को ज्वाइन करने का, और इसीलिए उन्होंने इन ब्लॉक्स को ज्वाइन किया था। This division happened first in Europe, यानी कि ये जो था आ, कि छोटी कंट्रीज जो हैं बड़े-बड़े जो सुपर पावर जो थे दोनों, उनके ब्लॉक्स को ज्वाइन करेंगी, ये पहला यूरोप में हुआ। Most countries of Western Europe sided with US. तो जो वेस्टर्न यूरोप की कंट्री, वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज थी, जैसे ब्रिटेन, जर्मनी, जर्मनी का भी डिवीजन हो गया था ईस्ट जर्मनी वेस्ट जर्मनी में, तो वेस्ट जर्मनी जो था वो यूएस के साथ था, फ्रांस यूएस के साथ था, इटली यूएस के साथ था। इस तरह की जो भी वेस्टर्न यूरोपियन इकोनॉमीज थी और कंट्रीज थी, उन्होंने United States ऑफ अमेरिका के ब्लॉक को ज्वाइन किया। जो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज थी उन्होंने यूएसएसआर के ब्लॉक को ज्वाइन किया। इस मैप में भी आप देख सकते हैं येलो वंस ये इन्होंने अमेरिकन ब्लॉक को ज्वाइन किया था, और जो रेड वंस है इन्होंने Soviet Union के ब्लॉक को ज्वाइन किया था। The Western Alliance was formalized into an organization, the North Atlantic Treaty Organization, not, uh, जिसको हम नेटो के नाम से जानते हैं। जो नेटो है it's called North Atlantic Treaty Organization. तो बेसिकली क्या किया, जिन वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज ने अमेरिकन ब्लॉक को ज्वाइन किया उनको एक फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में ही यूएस ने तब्दील कर दिया और एक नया ऑर्गेनाइजेशन ही बना दिया नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी, और एक नया ऑर्गेनाइजेशन ही बना दिया नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के नाम से इन 1949। The Eastern Alliance, known as the Warsaw Pact, was led by Soviet Union. It was created in 1955 and its principal function was to counter NATO's forces in Europe. तो क्योंकि United States ने अपने जो अलाय अलाई थे उनके साथ मिलकर नेटो नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, उसी तरह से Soviet Union ने अपने अलाइज के साथ मिलकर वॉर्सो पैक्ट साइन किया 1955 में। क्यों किया? ताकि जो नेटो की एक्टिविटीज हैं उसको चेक में रख सके और उनको ये ना लगे कि उनको एक अपर हैंड मिल गया है क्योंकि वो एक फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में आ गए हैं। तो इस वजह से वॉर्सो पैक्ट Soviet Union ने अपने अलाइज के साथ साइन किया। In East and South East Asia and in West Asia, the United States built an alliance system called the Southeast Asian Treaty Organization, जिसको सीएटो कहते हैं। यानी कि एशिया के लिए, साउथ ईस्ट एशिया के लिए, ईस्ट एशिया के लिए सीएटो नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया और एक बनाया गया सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो इस तरह के अलग-अलग ट्रीटी साइन की गई, ऑर्गेनाइजेशंस बनाए गए अपने एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए, जिसमें United States बहुत आगे निकल गया था। The Soviet Union and Communist China responded by having close relations with regional countries such as North Vietnam, North Korea and Iraq. तो ऑर्गेनाइजेशंस के मामले में United States जो था वो काफी आगे था। क्लोज रिलेशंस बनाने के टर्म्स में अगर हम देखें तो Soviet Union जो था उसने China, North Vietnam, North Korea, Iraq इन जैसे कंट्रीज के साथ बहुत क्लोज एसोसिएशन क्रिएट किया था apart from Warsaw Pact. Now जहां पे भी इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस बनते हैं, ग्रुपिंग्स होती हैं, ब्लॉक्स बनते हैं, वहां पर डिसएग्रीमेंट्स भी जल्दी ही उभर के सामने आने लगते हैं। क्योंकि देखिए, आपको, आप सुपर पावर हैं, आपने, आपका एक अपना पर्पस है, अपना एजेंडा है, जिसकी वजह से आप एक आइडिया को परस्यू करते हैं।
जो दूसरी अलाइज हैं आपकी, जो छोटी कंट्रीज हैं जिन्होंने आपको ज्वाइन किया है, हो सकता है आपके उस एजेंडे से वो अग्री नहीं करती हो, बट सिर्फ क्योंकि आपके वेपन्स की, आपके पैसों की उनको जरूरत है, इसलिए वो आपके अलायंस को ज्वाइन कर लेते हैं। यही हाल यहाँ पर भी हुआ। Cracks and splits within the alliances were quick to appear, यानी कि जल्दी ही उनके अंदर डिफरेंसेस इमर्ज होने लगे। कम्युनिस्ट चाइना जो था, जो कि Soviet Union के ब्लॉक का पार्ट था, बहुत बड़ा पार्ट था, uh, communist China quarreled with the United, uh, Communist China quarreled with the Soviet Union towards the late 1950s, and in 1969 they fought a brief war over a territorial dispute. यानी कि जो को-, जो कम्युनिस्ट चाइना था, जिसने Soviet Union के ब्लॉक को ज्वाइन कर रखा था, उनके बीच में डिसएग्रीमेंट्स हुए। डिसएग्रीमेंट्स होने के बाद अराउंड, अ, 1956-57 में उनके बीच बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस इमर्ज होने लगे और फाइनली ये डिफरेंसेस इतने ज़्यादा हो गए कि 1969 में उनके बीच में, अ, टेरिटोरियल क्लेम को लेकर, अ, कि किस, अ, कंट्री की, रशिया की, Soviet Union की टेरिटरी कहाँ तक है और चाइना की टेरिटरी कहाँ तक है, उसको लेकर उनके बीच में एक छोटा छोटी सी लड़ाई भी होती है। यानी अलायंस पार्टनर खुद में ही लड़ने लगे। The other important development was the non-aligned movement, जिसको हम नाम के नाम से भी जानते हैं, which gave the newly independent countries a way of staying out of the alliance. यानी कि अब जब दुनिया के दो सुपर पावर्स हैं और दो ब्लॉक्स में बटे हैं, एक साइड यूएसए, एक साइड यूएसएसआर, और इन दोनों ब्लॉक्स को कंट्रीज दुनिया की जो है वो ज्वाइन कर रही हैं, या तो मर्जी से या डर के या अपने इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए, चाहे जिस भी कारण से वो इन ब्लॉक्स को ज्वाइन कर रही हैं। याद कीजिए 1947, 48, 49, 50 वो दौर था कि दुनिया की बहुत सारी कंट्रीज एशिया और अफ्रीका में इंडिपेंडेंट हो रही थी। इन कंट्रीज के पास एक अजीब सी सिचुएशन आ गई थी, ये किसी ब्लॉक को ज्वाइन नहीं करना चाहते थे। उन्होंने देखा था कि लड़ने का नतीजा क्या होता है और अभी उनको नई नई आज़ादी मिली थी। They were very very, uh, averse to the idea कि वो किसी ब्लॉक को ज्वाइन करें, किसी मिलिट्री, uh, रेस के अंदर घुसें। बहुत मुश्किल से उनको आज़ादी मिली है। तो इसी वजह से कुछ कंट्रीज ने मिलकर इसके ऊपर बातचीत करनी शुरू की कि किस तरह से बिना दोनों किसी ब्लॉक को ज्वाइन किए हुए हम इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी अपनी परस्यू कर सकते हैं। इस इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी को परस्यू करने के लिए नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का जन्म होता है, जिसके बारे में हम अभी एक दो स्लाइड्स के बाद आगे पढ़ेंगे। Arena Of the Cold War. The two superpowers were poised for di- direct confrontations in Korea in 1950 to 53, Berlin 1958 to 62, the Congo in the early 1960s, and in several other places. Now, crises deepened as neither of the parties involved was willing to back down. तो बहुत जगह इन लोगों की लड़ाइयाँ होने लगी, कॉन्फ्रंटेशंस होने लगे, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट वंस हैं कोरिया में, कांगो में, साथ ही साथ बर्लिन में, और भी अलग-अलग जगहों पर इनके कॉन्फ्रंटेशंस होने लगे और दोनों में से कोई भी साइड जो था वो बैक डाउन करने के लिए तैयार नहीं था। वो उसका हर दोनों साइड का मानना था कि दे आर सुपीरियर, और इसी वजह से कॉन्फ्रंटेशंस जो थे वो लगातार बढ़ते जा रहे थे। A great many lives were lost in some of these arenas like Korea, Vietnam and Afghanistan, but the world was spared a nuclear war and global hostilities. यानी कि आ, बहुत सारे लोगों की जान गई, ये जो रीजनल लेवल पे कॉन्फ्रंटेशंस हो रहे थे, हॉस्टिलिटीज जो थी, जो छोटी-मोटी लड़ाइयाँ हो रही थी, उसमें भी बहुत सारे लोगों की जानें जा रही थी, स्पेशली जब हम बात कोरिया की, वियतनाम की और अफगानिस्तान की करते हैं। बट इन सब के अंदर जो एक पॉजिटिव चीज निकल के आई कि दुनिया में न्यूक्लियर वॉर नहीं हुआ था। In some cases huge military buildups were reported. तो ह्यूज मिलिट्री बिल्डअप्स भी होते थे, बट दुनिया न्यूक्लियर वॉर से बच गई, ये आ, इसको बहुत बड़ा एक पॉजिटिव एस्पेक्ट माना जाता है इस दौरान। Jawaharlal Nehru, one of the key leaders of the non-alignment movement, played a crucial role in mediating between the two Koreas. In the Congo crisis, the United Nations Secretary General played a key mediatory role. तो जो कोरियन वॉर था उसके अंदर Jawaharlal Nehru was one of the founding members of non-alignment movement, उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। और ठीक उसी तरह से कॉन्गो में जो यूनाइटेड नेशंस के जनरल सेक्रेटरी होते हैं, उन्होंने मीडिएटरी रोल प्ले किया था ताकि सिचुएशन को थोड़ा ईज कर सके। In time, therefore, the United States and the USSR decided to collaborate in limiting or eliminating certain kinds of nuclear and non-nuclear weapons. तो फाइनली जाकर Soviet Union के पास और अमेरिका के पास उन एक अंडरस्टैंडिंग बनी कि कोलैबोरेट करते हैं कि जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको लिमिट करते हैं या उनको एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं, बिकॉज अल्टीमेटली अगर न्यूक्लियर वॉर होगा तो नुकसान पूरी दुनिया का होगा, किसी एक देश का नहीं होगा, किसी एक ब्लॉक का नहीं होगा। They could understand it, they could see it, and that is why they agree to collaborate on this aspect. A stable balance of weapons, they decided, could be maintained through arms control. Starting in the 1960s, the two sides signed three significant agreements with a decade, within a decade: Limited Test Ban Treaty, Nuclear Non-Proliferation Treaty and the Anti-Ballistic Missile Treaty. तो इन सबको समझते हुए Within a decade United States of America और यूएसएसआर ने तीन बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी साइन की, अग्रीमेंट साइन किए, जिनके नाम है limited test ban treaty, nuclear non proliferation treaty and anti ballistic missile treaty. Thereafter, the superpowers held several rounds of arms limitation talks and signed several more treaties to limit their arms. यानी कि इसके बाद भी सिर्फ इन तीन अग्रीमेंट्स और ट्रीटीज पे नहीं रुके, इसके बाद भी वो लगातार निगोशिएशन राउंड्स में जाते रहे, बात करते रहे और कोशिश करते रहे कि किस तरह से इस आर्म्स रेस को रोका जाए, कम किया जाए। चैलेंज टू बाइपोलैरिटी, यानी कि बाइपोलर वर्ल्ड हो गया था। एक तरफ United States ऑफ अमेरिका था, एक तरफ यूएसएसआर था, इसके अलावा दुनिया में कुछ और नहीं था। तो इधर you are with them और you are not with them, and if you are not with them you are against them. तो ये फिलॉसफी थी बाइपोलर वर्ल्ड की। अब उसको हम देखते हैं कि उसको चैलेंज करने के लिए क्या चीजें आती हैं। पहले इस, जो सामने पिक्चर है five founding members of NAM, उसमें जो तीन सबसे इंपॉर्टेंट रोल लोगों ने प्ले किए थे, हालांकि इंपॉर्टेंट सारे लोग हैं बट तीन जो सबसे इंपॉर्टेंट लोग थे, जवाहरलाल नेहरू, गामेल अब्दुल नसर एंड टीटो। तो Nehru from India, Nasser from Egypt and Tito from Yugoslavia. These three people who played, uh, these are the people who played the key role in founding NAM, यानी नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट। और किसका किनका सपोर्ट था? घाना के प्रेसिडेंट का सपोर्ट था और साथ ही साथ इंडोनेशिया के जो प्रेसिडेंट थे सुकार्नो, उनका भी सपोर्ट था इसमें। The Cold War tended to divide the world into two rival alliances. We have seen that, हमने अभी पढ़ा कि Cold War ने दुनिया को जो है दो राइवल ग्रुप में ही बांट दिया था। पूरी दुनिया जो है वो दो हिस्सों में बंट के एक दूसरे से लड़ने के लिए तैयार थी। It was in this context that non-alignment offered the newly decolonized countries of Asia, Africa and Latin America a third option not to join either of the two alliance. यानी कि आप या तो United States के ब्लॉक को ज्वाइन करो या Soviet Union के ब्लॉक को ज्वाइन करो, ये दो ऑप्शन थे। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की सबसे खास बात ये थी, it gave you the third option, not to join any of the two alliances. The roots of NAM went back to the friendship between three leaders, Yugoslavia's Josip Broz Tito, India's Jawaharlal Nehru and Egypt's leader Gamal Abdel Nasser. तो नासिर जो थे, नेहरू और टीटो, इन तीनों के बीच में अच्छी दोस्ती थी, जिसकी वजह से एनएएम जो है वो अस्तित्व में आ सका। It could emerge as the challenger to the bipolarity.
उन्होंने एक मीटिंग की 1956 में और Indonesia Sukarno and Ghana's, uh, president strongly supported these three leaders कि आप ये जो काम कर रहे हैं नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का, it is a very good step, दुनिया को बचाने के लिए ये एक बहुत अच्छा स्टेप है, थोड़ा, अ, tension को ईज करने के लिए एक अच्छा स्टेप है, and you have our full support. These five leaders came to be known as the five founders of NAM. The first non-aligned, uh, summit was held in Belgrade in 1961. यानी कि जो NAM था उसकी पहली मीटिंग 1961 में बेलग्रेड में होती है। ये फाइव लीडर्स जो हैं वो अटेंड करते हैं और कुछ और कंट्रीज थी जिनको जो डिजायरस थी ज्वाइन करने की, आ, NAM को और किसी भी ब्लॉक को नहीं ज्वाइन करना चाहती थी, उनको इनवाइट भेजा गया था और ये फर्स्ट मीटिंग NAM की थी। The policy of staying away from alliances should not be considered isolationism or neutrality. देखिए, अ, जो NAM के मेंबर्स थे उनका कहना यह था कि हम किसी कैंप को नहीं ज्वाइन करना चाहते हैं। इसका मतलब ये नहीं था कि उन्होंने ये कहा कि दुनिया में कुछ भी होगा तो we will not respond to it. इसका मतलब क्या है, आइसोलेशनिस्ट नहीं थे। अगर आइसोलेशनिस्ट की बात करनी है, उसका क्लासिक एग्जाम्पल इस दुनिया में United States ऑफ अमेरिका है, जो कि लगभग मिड 1700 से लेके 1900, अ, अराउंड सेकेंड वर्ल्ड वॉर तक के टाइम पीरियड तक आइसोलेशन में रहता है, यानी दुनिया में कुछ भी हो जाए अमेरिका को कोई फर्क नहीं पड़ता था। जब जापान ने फाइनली यूएस के ऊपर अटैक कर दिया पर्ल हार्बर में, तब जाके अमेरिका जो है वो ज्वाइन करता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर को। अदरवाइज अमेरिका का कोई प्लान नहीं था सेकेंड वर्ल्ड वॉर को ज्वाइन भी करने का। Non-alignment is not isolationism, since isolationism means remaining aloof from world affairs. यानी दुनिया में चाहे जो भी हो, किसी की लड़ाई हो रही हो, कहीं पर, आ, कुछ, आ, सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, आ, उस कंट्री को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता जो अपने आप को, जो आइसोलेशनिज्म की पॉलिसी को फॉलो करती है। Isolationism sums up the foreign policy of United States from American War of Independence in 1787 up to the beginning of the First World War. तो First World War तक अमेरिका बिल्कुल भी इंटरवीन नहीं करता है। Uh, in fact First World War और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में तो वो आर्म्स तक सप्लाई करता था दूसरी कंट्रीज को लड़ने का, and that is why it could emerge as one of the, uh, most powerful countries, क्योंकि उसने बहुत पैसे भी, uh, First World War, Second World War में आर्म्स के थ्रू, uh, अर्न किए थे। तो in comparison the non aligned countries including India played an active role. Non-alignment is also not neutrality. Neutrality refers principally to a policy of staying out of war. हालांकि जो नॉन अलाइंड कंट्रीज हैं उसके जो मेंबर्स हैं उन्होंने बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी हैं, तो वो न्यूट्रल भी नहीं थे।
States practicing neutrality are not required to help end a war. यानी कहीं दुनिया में लड़ाई हो रही है तो जो न्यूट्रलिटी प्रैक्टिस करते हैं वो उस लड़ाई को खत्म करवाने में भी अपना कोई कंट्रीब्यूशन नहीं देते हैं। They do not get involved in wars and do not take any position on the appropriateness or morality of the war. कि कोई लड़ाई हो रही है वो सही है गलत है, नहीं होनी चाहिए, इसे रोक देना चाहिए। मोरालिटी का क्वेश्चन भी उनके लिए नहीं होता है, सही गलत का क्वेश्चन भी उनके लिए नहीं होता है, जो कंट्रीज न्यूट्रलिटी की पॉलिसी को फॉलो करती हैं। Non aligned states including India were actually involved in wars for various reasons. तो non aligned countries including India जो थी उनके, उनकी तो बहुत सारी लड़ाइयाँ भी हुई चाइना से, पाकिस्तान से, देन यू हैड, uh, बांग्लादेश का independence movement, uh, and various others जिसमें इंडिया इन्वॉल्व रहा है। बहुत सारे नॉन अलाइंड कंट्रीज भी हैं, उन अपने अपने रीजन से उन्होंने बहुत सारी लड़ाइयों में पार्टिसिपेट किया है। They also work to prevent war between others and try to end wars that had broken out. तो जो नॉन अलाइंड कंट्रीज थी वो ये कोशिश करती थी कि कहीं पे अगर लड़ाई हो गई है तो उस लड़ाई को कितनी जल्दी खत्म किया जा सकता है, और अगर कहीं पे ऐसी संभावना है, पॉसिबिलिटी है कि लड़ाई हो सकती है, तो कैसे उस हॉस्टिलिटी को, उस राइवलरी को कम किया जाए। न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर, इसके बारे में जान लेते हैं। The idea of a new international economic order originated with this realization. New International Economic Order. The United Nations Conference on Trade and Development, UNCTAD, brought out a report in 1972 entitled Towards a New Trade Policy for Development. The report proposed a reform of the global trading system. तो 1972 के आसपास क्या होता है कि जो United Nations Conference on Trade and Development है वो एक रिपोर्ट निकालता है, क्या? Towards a new, so you should remember the name of the report. तो अगर आप अपने आंसर में इसको इंक्लूड करेंगे it will look good. Year and name you can mention. Uh, towards a new trade policy for development. तो ये जो रिपोर्ट थी इसके अंदर क्या था वो जानने की कोशिश करते हैं। गिव द एलडीसी, एलडीसीज कौन है? लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं, LDCs control over their natural resources. हमें पता है किस तरह से एशिया और अफ्रीका के जो कंट्रीज हैं जिनके पास नेचुरल रिसोर्सेज तो बहुत थे, बट वो आज भी बहुत पुअर हैं क्योंकि उनके नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करके जो वेस्टर्न इकोनॉमीज हैं उन्होंने अपना फायदा किया था। तो इसीलिए इस रिपोर्ट के अंदर कहा गया कि जो लीस्ट डेवलप डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनका पूरा कंट्रोल होना चाहिए अपने नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर ताकि वो अपना डेवलपमेंट कर सकें। Obtain access to western markets. अब ये होता था कि वेस्टर्न कंट्रीज हैं जो यहाँ से सामान, अ, जाता था, जो एशिया और अफ्रीका के ट्रेडर्स थे जो एक्सपोर्ट करते थे सामान, वहाँ पर वो इतनी हैवी ड्यूटी लगा देते थे कि वहाँ के वेस्टर्न मार्केट में कम्पीट नहीं कर पाता था। अ, इनका प्राइस इतना हाई हो जाता था कि जनरली लोग अवॉइड करते थे एशियन अफ्रीकन प्रोडक्ट्स को खरीदना। तो इसीलिए obtain access to western market so that LDCs could sell their products and therefore make trade more beneficial for the poorer countries. Now reduce the cost of technology from western countries. तो हमें पता है वेस्ट की कोई भी, आ, टेक्नोलॉजी होती है वो बहुत महंगी होती है, और जब फॉर एग्जांपल इंडिया में जब हम कोई टेक्नोलॉजी की बात करते हैं और उसे जब डेवलप करते हैं तो बहुत लो कॉस्ट टेक्नोलॉजी हम डेवलप करते हैं। तो यही कहा गया कि वेस्ट जो अपनी टेक्नोलॉजी शेयर करता है वो बहुत एक्सपेंसिव है, बहुत कॉस्टली है, तो उसको, आ, उस कॉस्ट को कम किया जाए ताकि जो एशिया है और अफ्रीका और दु-, दुनिया के जो गरीब देश हैं वो उसका फायदा उठा सके उस टेक्नोलॉजी का। Gradually, the nature of non-alignment changed to give greater importance to economic issues. और धीरे-धीरे जो नैम था वो मिलिट्री सॉल्यूशन से हटके ज्यादा उसका एस्पेक्ट जो था वो चला गया इकोनॉमिक इश्यूज की तरफ कि कैसे कंट्रीज की कंट्रीज को पॉवर्टी से निकालना है और, अ, किस तरह से जो वो जो जो कंट्रीज हैं, जो न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज हैं एशिया की, अफ्रीका की और दूसरी जगहों की, कैसे वो डेवलपमेंट के रास्ते पर तेजी से जा सकते हैं। By the late 1980s, however, the new International Economic Order initiative had faded. तो ये जो इनिशिएटिव था इसका असर बहुत कम हो गया by 1980s, mainly because of the stiff opposition from the developed countries who acted as the united group, while non-aligned countries struggled to maintain their unity in the face of this opposition. यानी कि जो वेस्टर्न कंट्रीज थी उन्होंने देखा कि ये जो रिपोर्ट आई है और इसके हिसाब से अगर हम काम करें तो हमारा इकोनॉमिक लॉस बहुत ज्यादा हो जाएगा, and they oppose this report. और ये जो न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर था उसकी वर्किंग को इन्होंने अपोज करना शुरू किया, और जो नॉन अलाइन कंट्रीज थी वो एक साथ आकर इस ग्रुप का मुकाबला नहीं कर पाई, नहीं कर पाई। जो वेस्टर्न कंट्रीज थी उनका मुकाबला नहीं कर पाई, उनको रेजिस्ट नहीं कर पाई उनके ऑपोजिशन को, और इसीलिए ये जो आइडिया जो बहुत ही अच्छा होता अगर इस पे काम होता तो ये आइडिया जो था वो उसका असर खत्म हो गया, and it could not make any positive change in the long term. India in the Cold War, India की पॉलिसी क्या थी? India's policy was neither negative nor passive. As Nehru remained, reminded the world, non-alignment was not a policy of fleeing away. यानी कि नेहरू का कहना था कि नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी भाग जाने की पॉलिसी नहीं है, इग्नोर कर देने की पॉलिसी नहीं है। On the contrary, India was in favor of actively intervening in world affairs to soften Cold War rivalries. जैसे कि हम पहले ही बात करें कि इनफैक्ट नेहरू भी यही कह रहे थे कि हमारी पॉलिसी ये नहीं है कि हम कोई सिचुएशन, दुनिया में कोई प्रॉब्लम, कोई लड़ाई अगर हो रही है तो हम वहाँ से भाग जाएँ। अगर कहीं पे राइवलरी है, कहीं पे हॉस्टिलिटी है, अगर कहीं पे लड़ाई हो रही है, वी शुड एक्टिवली इंटरवीन। हमारा इंटरवेंशन होना चाहिए ताकि हम उस राइवलरी को कम कर सकें। कहीं पर अगर लड़ाई हो रही है तो हम उस लड़ाई को जल्दी से जल्दी खत्म कर सकें, रोक सकें, और इस तरह की फॉरेन पॉलिसी हमारी होनी चाहिए। तो जो हमारी पॉलिसी है वो यही थी। India tried to reduce the differences between the alliances and thereby prevented differences from escalating into a full-scale war. A non-aligned posture always served India's interests very directly in at least two ways. तो नॉन-अलाइन्ड ये जो हमारा, हमारी जो पॉलिसी थी उससे इंडिया को क्या फायदा हुआ, दो तरीके से देखते हैं। पहला, non-alignment allowed India to take international decisions and stances that served its interest rather than the interest of the superpowers and their allies. यानी कि नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी को फॉलो करने से, क्योंकि हम दोनों में से किसी भी ब्लॉक के साथ नहीं थे, हम अपने इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी डिसीजंस और जो भी इंटरनेशनल इश्यूज पे डिसीजंस लेने होते थे, जो स्टैंड रखना होता था, इंडिया बहुत अच्छे से अपना स्टैंड रख पाता था बिना ये सोचे हुए कि अमेरिकन कैंप को बुरा लगेगा या सोवियत कैंप को बुरा लगेगा। दूसरा, India was often able to balance one super power against the other. अब आपने अगर कोई कैंप नहीं ज्वाइन किया है तो हमेशा दोनों कैंप ये कोशिश करेंगे कि आप उनके कैंप को ज्वाइन कर ले, इसलिए इंडिया को इस तरीके से भी फायदा हुआ। If India felt ignored or unduly pressurized by one superpower, it could tilt towards the other. तो अगर कभी ये लगता था कि अमेरिकन कैंप जो है वो इंडिया को उतनी वैल्यू नहीं दे रहा है जितनी देनी चाहिए, तो वो Soviet Union के कैंप की तरफ थोड़ा टिल्ट करता था, जिससे अमेरिकन प्रेशर में आते थे और फिर, अ, इंडिया को जो चाहिए होता था उसके इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए वो चीजें मिल जाती थी। Neither alliance system could take India for granted और बुली इट, यानी कि क्योंकि मैंने किसी का अलायंस ज्वाइन नहीं किया है तो इसीलिए वो मुझे टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते थे। उनको हमेशा मेरे बातों का, मेरे इंटरेस्ट का ध्यान रखना पड़ेगा बिना मेरा उनके अलायंस को ज्वाइन किए हुए। India's policy of non alignment was criticized on a number of counts. तो अब बात कर लेते हैं कि ये जो दो फायदे हमें दिख रहे थे उसको भी क्रिटिसाइज किए गए हैं। जो हमारी नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी रही है उसके क्रिटिसिज्म क्या है वो एक बार देख लेते हैं। First, India's non alignment was said to be unprincipled. In the name of pursuing its national interest, India, it was said, often refused to take a firm stand on crucial international issues. Now, criticism ये रहा है कि जो हमारी नैम की पॉलिसी रही थी वो अनप्रिंसिपल्ड थी, यानी कि इंडिया ने कई बार जिन इंटरनेशनल इश्यूज पर उसको स्टैंड लेना चाहिए था, इंडिया ने स्टैंड नहीं लिया। ये पहला क्रिटिसिज्म है, this is the first criticism. Now second criticism क्या है? It is suggested that India was inconsistent and took contradictory postures.
Having criticized others for joining alliances, India signed the Treaty of Friendship in August 1971 with the USSR for 20 years. This was regarded particularly by outside observers as virtually joining the Soviet alliance system. तो कहा गया कि इंडिया के पोस्चर जो है वो बहुत कॉन्ट्रडिक्टरी हैं। कैसे? 1971 में इंडिया ने Soviet Union के साथ 20 इयर्स की फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन कर ली थी, जो कि अगले 20 साल तक आ, रहने वाली थी। यानी अब कहना था कि आप कोई अलायंस तो ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, देन आपने Soviet Union के साथ ये ट्रीटी क्यों साइन की? Now 1971 was the year, if you can remember, when India was at war with Pakistan. Bangladesh का जो फॉर्मेशन का ईयर है 1971 है, तो इंडिया को इसलिए इस ट्रीटी की जरूरत थी। ऐसा जो गवर्नमेंट का व्यू है, जो गवर्नमेंट का स्टैंड है कि क्यों इस वजह से ट्रीटी साइन की गई थी कि क्योंकि पाकिस्तान से लड़ाई करते हुए पाकिस्तान को चाइना का या यूएस का सपोर्ट मिल सकता है, तो इसलिए इंडिया को उस समय यूएसएसआर के सपोर्ट की जरूरत थी और इसलिए वो ट्रीटी साइन की गई थी। तो ये था Chapter 1 आपका द Cold War Era. इसके अंदर हमने बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें देखी, कुछ टर्म्स के बारे में जाना, कुछ इवेंट्स के बारे में जाना। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बहुत जल्दी मैं आपके लिए दूसरा चैप्टर लेकर आऊंगा। Thank you so much.